पुर्वांचल का एम्स कहे जाने वाले बीएचू अस्पताल पर इस समय घोर लापरवाही का आरोप लगातार लग रहा है अभी शोच छात्र को वेंटिलेटर ना मिलने से मौत का मामला थमा नहीं था कि आज फिर एक बार एक मरीज की मौत हो गई जसमें मरीज की पुत्री ने बीएचू प्रशासन पर आरोप लगाया कि ऑक्सीजन ना देने एवं बेड ना देने के कारण उनकी मौत होई है महला ने बताया कि जौन पर निवासी राजनाद गौड को चार दिनों से बुखार आ रहा था उनकी कोविट की जाच हुई तो रिपोर्ट नेगेटिव आई लेकिन ऑक्सीजन लेवल कम हो गया पर हॉस्पिटल में ऑक्सीजन नहीं दिया गया तो सिर्फ पिता की मात हो गई इस पूरे मामले को लेकर महला ने अस्पताल परिसर में जम कर हंगामा किया अच्छा वो कल आये मेरा भाई एरफोर्स में उमेश कोड नाम है उसका सर चंडीगर उसकी पोस्टिंग है वो भी मेरे पास यहां पर आया हुआ था उसको पापा को हम लोग रात में यहां आपको प्राब्लम क्या हुआ हुआ यहां पर कल आप लोगा है मैं बता रहीं सर म हुआ कोविड टेस्ट हुआ है कोविड नेगेटिव बताया गया है उसके बाद मैं यहां पर ब्यक्चू होस्पिटल में लेक्या हुआ हुँ रात नो बजे मेरे पापा को और यह लोग ऑक्सिजन उनको ऑक्सिजन आइसीव की बहुत ज़रू थी सर यह लोग हम लोग को हुआ भटकाते रहे कि स्ट्रेचर पर उनको हम लोग लेके गए हैं वहाँ पर एक सलाइन चोटी सी चड़ा दी गई है उसके लिए मुझे स्टैंड तक नहीं मिला है सर हम लोग ऐसे पकड़ के उपर सीलिंग में सलाइन लगा के बैठे हैं सर एक घंटे तक ऐसे ही बेड ट्रक नहीं मिला है एक बेड खाली था डॉक्टर से बोले यह अख लिए अच्चिजन के लिए हम लोग गए हैं सर आईच्व में भेजा गया जाके डॉक्टर से बात कर लो वह डॉक्टर कहता है मेडिकल आईचिव वाला कि हाई अथरिटी से फोन कराओ तब जाके आईच लगते हैं हमने का सर अगर कुछ चार्जिस लगते हैं तो कहते हैं चार्जिस आप नहीं दे पाओगे हां कि चार्जिस बहुत बड़े हैं सर